जय काल भैरव। मैं रश्मि मेनन आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके पसंदीदा कार्यक्रम काल भैरव sadhna में। दर्शकों, हर कोई चाहता है कि उनको sadhna किस प्रकार से करनी है ये जानकारियां प्राप्त हो जाएं, किस प्रकार से भगवान का आशीर्वाद प्राप्त करना है ये जानकारियां उन तक पहुंच जाएं। लेकिन हर कोई नहीं होता जिनको ये सारी जानकारियां प्राप्त हो जाती हैं। तो इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको ये बताते हैं कैसे आपको sadhna करनी चाहिए, किस तरीके से आपको भगवान का आशीर्वाद प्राप्त हो सकता है, किस तरीके से आपको किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए और किस प्रकार से अपनी इस व्यस्त दिनचर्या में आपको ध्यान के लिए समय निकालना चाहिए और भगवान से खुद को या फिर कहें कि भगवान के द्वारा अपने तमाम प्रकार की जो परेशानियां आ रही हैं उनका समाधान प्राप्त हो जाए। ये सारी जानकारियां आप तक पहुंचाएंगे हमारे साथ मौजूद सदगुरु जी, जो हर बार की तरह एक बार फिर से हमारे साथ यहाँ पर उपस्थित हैं आपके मार्गदर्शन के लिए। तो चलिए आइए स्वागत कर लेते हैं सदगुरुदेव डॉक्टर taramani जी का। स्वागत है आपका सदगुरु जी।
धन्यवाद। जय श्री काल भैरव।
तो दर्शकों, यदि आप भी सदगुरुदेव जी से बात करना चाहते हैं, तमाम प्रकार की समस्याओं से मुक्ति पाना चाहते हैं, जीवन को आसान करना चाहते हैं या फिर अपने कष्टों को नष्ट करना चाहते हैं तो जरूर संपर्क करें। कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं, ग्रहों की चाल को समझना चाहते हैं या फिर जीवन में आने वाली बाधाओं से मुक्ति पाना चाहते हैं तो इन नंबरों पर संपर्क करके आप भी मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हैं। नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। साथ ही आप व्हाट्सएप कर सकते हैं और callme4 app के माध्यम से सदगुरुदेव जी से मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हैं। तो सदगुरुदेव जी, जिस प्रकार से आप भा-, पूरे भारतवर्ष में भिन्न-भिन्न जगहों पर जाकर अलग-अलग तरीके से लोगों को sadhna कैसे करनी है ये बताते हैं, उनको sadhna करना सिखाते हैं, ईश्वर से उनको जोड़ने का प्रयत्न करते हैं। तो आजकल के लोगों की दिनचर्या इतनी व्यस्त है, उनको आप क्या कहना चाहेंगे कि उनको sadhna किस प्रकार से करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए, कौन सी करनी चाहिए?
जी, आजकल के समाज में व्यक्ति दौड़ रहा है सवेरे से लेकर रात तक, उसके जीवन में समय ही नहीं, ऊर्जा भी नहीं बचती शाम तक कि वो जाप के लिए बैठे या sadhna के लिए बैठे या ध्यान के लिए बैठे। जब मैं पूरे देश में भ्रमण करता हूँ, इधर उधर जाता हूँ, सबको मैं ध्यान करवाता हूँ, तो मैं सबको यही बताता हूँ कि अपने 24 घंटे में से कम से कम 15 मिनट आप अपने जीवन से निकाल दीजिए कि आपके जीवन में 15 मिनट है ही नहीं। आप 15 मिनट अपने 24 घंटे में अगर आप ध्यान को दे देंगे तो आपके पूरा दिन का नहीं बल्कि हफ्ते भर की जो ऊर्जा आपको चाहिए होती है वो सिर्फ 15 मिनट ध्यान करने से मिल जाती है। रेगुलर जो ध्यान करता होगा उसके जीवन में तो कितना परिवर्तन आ जाता होगा। ध्यान की कई विधियां हैं। मेरा अपना जो यूट्यूब चैनल है उस पर भी मैंने ध्यान की विधियां डाली हुई हैं। एक 10 मिनट की ध्यान की विधि मैंने डाली हुई है। अगर 10 मिनट भी व्यक्ति उसको सिर्फ कान में लगा के सुन ले तो उसके बुद्धि का विकास होता है, उसके आज्ञा चक्र में स्पंदन होना शुरू हो जाता है, उसको इष्ट कृपा मिलनी शुरू हो जाती है। वो इस प्रकार से डिजाइन किया हुआ दस मिनट का आज्ञा चक्र का प्रयोग है। तो जब साधकों ने उसको करना शुरू करा तो ये देखा कि सिर्फ 10 मिनट में ही उनके रोंगटे खड़े शुरू होना शुरू हो जाते हैं, उनके आज्ञा चक्र में स्पंदन होना शुरू हो जाता है, उनकी भ्रुकुटी तन जाती है, जो जितनी भी स्ट्रेस होता है उनके पूरे जीवन का वो 10 मिनट में गायब हो जाता है। उनको पता ही नहीं चलता है कि वो स्ट्रेस कहाँ चला गया। वो 10 मिनट इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि वो सभी साधक और वो जो सामान्य जन जो साधक नहीं है, उस 10 मिनट के वीडियो को लगातार रात भर सुनते हैं, यानी कि उसको लूप में लगा के, ऑडियो में लगा के, रात भर कान में हेडफोन लगा के सो जाते हैं। और सवेरे उनका जो अनुभव होता है वो बिल्कुल अलग होता है बाकी सामान्य रातों की नींद से। बिल्कुल हल्का फील करते हैं, बहुत हल्का महसूस करते हैं, कंसंट्रेट करना शुरू कर देते हैं। बहुत सारे जो साधक हैं जिनके मन नहीं लगता था sadhna में, sadhna करना चाहते हैं, जिनके रुकावटें बहुत आती थीं, वो हटना शुरू हो जाती हैं। उसके पीछे कारण क्या है कि वो जो 10 मिनट का आज्ञा चक्र का प्रयोग है वो इसलिए है क्योंकि जो हम सोचते हैं वो सारा हमारा यहाँ मस्तक पटल पे रहता है और उसका स्ट्रेस यहीं पर ही जमा रहता है गांठों के रूप में। तो उस वीडियो के माध्यम से, उस ऑडियो के माध्यम से वो गलना शुरू हो जाता है। और मैं विशेष रूप से जितने भी लोग हैं sansarik, उनको ये रिकमेंड करता हूँ कि कम से कम अपने 24 घंटे में से 10 से 15 मिनट वो ज़रूर निकालें, ताकि वो ध्यान के माध्यम से अपने जीवन में आने वाले स्ट्रेस को दूर कर सकें। क्योंकि हम अगर किसी भी चीज़ में कुछ भी ध्यान दे के करेंगे तो उसी में ही सक्सेसफुल हो सकते हैं। अगर हम जॉब में हैं, चाहे बिजनेस में हैं, चाहे पढ़ाई में हैं, तो उसके लिए समय निकालना बहुत ज़रूरी है। कम से कम 10-15 मिनट निकालना तो बहुत ही ज़रूरी है। मैं ये नहीं कहता कि एक एक घंटा, दो दो घंटा sadhna करिए, लेकिन वो sansarik log जिनके पास समय नहीं है, ऊर्जा नहीं बची है, उनको ऊर्जा बनाने के लिए और उनको अपने जीवन में स्ट्रेस फ्री रहने के लिए उनको ध्यान के लिए 10 से 15 मिनट निकालना बहुत ज़रूरी है।
लेकिन आजकल की जो दिनचर्या है वो तो इतनी व्यस्त है कि लोग टाइम ही नहीं निकाल पाते हैं। और जिस प्रकार से आपने कहा कि रात को सोते समय जो आपने अपना ध्यान sadhna करने का जो तरीका है उसके बारे में आपने यूट्यूब पेज पर अपने डाला हुआ है, अपने चैनल पर डाला हुआ है, ताकि लोग उसको सुन सकें, उसके द्वारा meditation कर सकें।
हम्म।
तो जैसे कहते हैं कि वैसे तो मोस्टली meditation सुबह ही करनी चाहिए, लेकिन आपने कहा कि रात में भी अगर कानों में लगाकर उसको सुन ले तो सुबह तक बहुत ज्यादा बदलाव देखने के लिए मिलता है।
हम्म।
तो ये भी एक तरीका हो सकता है कि आपने अपनी दिनचर्या में से कुछ समय अपने लिए निकाला, आप उस टाइम रेस्ट भी कर रहे हैं और उसको सुन भी रहे हैं।
जी।
तो इसी प्रकार से क्या यदि कोई ट्रेवल कर रहा है, ट्रेवल करते समय भी इस प्रकार से meditation कर सकता है?
जी, मैंने उसमें दो तरह की वीडियोस डाली हुई हैं, एक 10 मिनट की और एक 20 मिनट की। जो 20 मिनट वाली है वो नेचर से रिलेटेड है, वो आपको एक अलग योग निद्रा में ले जाती है। उसके आर्थिक लाभ भी हैं क्योंकि जो उसमें अफर्मेशंस दिए हुए हैं, उसमें जो बताया हुआ है, जो मंत्र बताए हुए हैं, वो कहीं ना कहीं ऐसी जगहों पर आपके भीतर स्पंदन उत्पन्न करते हैं जो आपके जीवन में स्ट्रेस को दूर करते हैं, तनाव को दूर करते हैं और आपके दिमाग को खोलते हैं, सोचने समझने की क्षमता प्रदान करते हैं। जहाँ तक आपने कहा कि रात्रि में अधिकतर ध्यान सुबह के समय होता है, रात्रि के समय जो मेरा अपना अनुभव है, सभी साधनाएं तंत्र की रात में होती हैं। कोई भी मंत्र जाप अधिकतर सब गुरु लोग रात में ही करवाते हैं। उनको कराने का उनका लॉजिक अलग है, लेकिन मेरा जो तर्क जहाँ तक मैंने समझा है कि आप रात्रि में जितने भी आधी पृथ्वी कम से कम वो सो रही होती है और जिनके अपने मानसिक तरंगें सब शांत हो चुकी होती हैं, तो उन सभी के सोने के पश्चात, यानी जानवर सो गए, पशु पक्षी सो गए, मनुष्य सो गया, मनुष्य के साथ साथ वो सारी मशीनरी भी सो गई, वो सब शांति उसके ध्यान को, उसके जप को और तप को बहुत आगे बढ़ाने में सहयोग करती है। यानी कि जितना विरोध उसको सुबह से लेकर शाम रात तक के समय में रहता है मनुष्य की मानसिक तरंगों का, हम सोच रहे हैं, हम विचार कर रहे हैं, कहीं कोई पाप हो रहा है, कहीं दुराचार हो रहा है, कोई पॉलिटिक्स सोच रहा है, कुछ बहुत कुछ चल रहा होता है पूरे दिन भर, तो वो स्ट्रेस वो हम भी रिसीव कर रहे होते हैं। और जब हम रिसीव कर रहे होते हैं तो उस समय ध्यान करना या जाप करना बहुत मुश्किल हो जाता है, कठिन हो जाता है। उसी के कारण रात्रि में हम लोग sadhna या जाप या तप के लिए समय बोलते हैं।
जी जी बिल्कुल, बहुत अच्छे तरीके से आपने बताया।
हम्म।
साथ ही हम काल भैरव जी की अगर बात करें तो आप बताते हैं कैसे उनकी पूजा अर्चना करनी चाहिए, किस तरीके से उनको प्रसन्न करना चाहिए। जैसे आपने कहा तामसिक और सात्विक दोनों प्रकार से पूजा होती है, जैसे गणेश जी के बारे में आपने बताया, हनुमान जी के आपने बारे में बताया, तो भैरव जी जो हैं उनकी भी क्या इसी प्रकार से पूजा अर्चना होती है दोनों तरीके से? क्योंकि अक्सर हमने ये देखा है कि जब काल भैरव जी की बात आती है तो उनको भोग जब चढ़ाया जाता है तो मदिरा का चढ़ाया जाता है, लोग जाते हैं उनको भोग चढ़ाते हैं।
हम्म।
वहीं उसी प्रकार से जब काले कुत्ते की अगर बात आती है तो लोग कहते हैं कि उनके ही जो है शिष्य कह सकते हैं, या फिर कहें कि उनका रूप भी बहुत से लोग कह देते हैं कि उनके रूप होते हैं, तो उनको किस तरीके से हम लोग खिलाएं, किस तरीके से उनका आशीर्वाद प्राप्त करें, क्या उनकी सेवा करने से भी काल भैरव जी प्रसन्न हो जाते हैं?
हम्म, उनका गण हम। जी जी। जी, इसमें आ, हमें ये पता चलता है कि भगवान भैरव के कई रूप हैं, अनंत रूप कह सकते हैं, आप देख ही नहीं सकते हैं कि कितने रूप हैं। प्रथम जब हम सात्विक और तामसिक की बात करते हैं तो सात्विक में भगवान भैरव को आप कुछ भी मिष्ठान दे सकते हैं, यहाँ तक कि जो भी आपके घर बन रहा है आप जैसे पितरों के लिए निकालते हैं वैसे आप भगवान बटुक भैरव के लिए या भगवान भैरव जी के लिए कुछ प्रसाद रूप में निकाल के आप रख सकते हैं, मिष्ठान निकाल के रख सकते हैं। उनको गुलाब जामुन, मीठा, जलेबी, दही के बड़े, ये बहुत पसंद है। वो सारी चीज़ें जो मुंह में जाने के बाद कटर कटर की आवाज़ करती हैं, वो सारी चीज़ें उनको बहुत पसंद, जैसे पापड़ हो गए, उसी प्रकार से तामसिक रूप में जब रहते हैं तो उनको हड्डियां चबाना बहुत पसंद है। उसके अंदर से जो मज्जा आता है वो मज्जा को लेके प्रयोग करना वो उनको बहुत पसंद है। तो ये तामसिक में हो गया और सात्विक में आप पापड़ का भी प्रयोग कर सकते हैं। अब इस में जब आप ये कहती हैं कि उनके श्वान की जब बात आती है तो इससे उनके निकट होने के गुण हम ये देख सकते हैं कि किसके होते हैं। श्वान को हम देखते हैं कि कितना सॉफ्ट हार्ट होता है, कितना सौम्य हृदय होता है। और आपने कभी किसी वर्ष में कभी भी अनजाने उसको कुछ भी खिलाया होगा तो वो उसको हमेशा याद रखता है। आप दो साल बाद भी आएंगे तो वो आपकी एनर्जी पहचान लेगा कि इसने मुझे कुछ दिया था खाने के लिए। अब इसमें एक गुण आया कि आप बिल्कुल अंदर से सॉफ्ट हों, बिल्कुल नरम, बिल्कुल साफ हृदय जो श्वान रहता है। दूसरा, उतने ही खूंखार हों समय पड़ने पर कि आपको अगर कोई कुछ कह रहा है, आपको अगर कोई अनैतिक लग रहा है, चोर लग रहा है, घर में प्रवेश कर रहा है, तो आप उसकी दुगना स्पीड से आक्रमण करें। क्रोधी भी हूं, खूंखार भी हूं, ये दूसरा गुण, अंदर से सॉफ्ट बाहर से वैसा। तीसरा, बहुत ईमानदार होता है, उसकी ऑनेस्टी की मिसाल दी जाती है। यानी कि वो व्यक्ति, वो साधक जो गुरु, मैं भगवान भैरव को गुरु स्वरूप ही देखता हूं। हमने अपने आश्रम में भगवान भैरव के काल रूप की ही सफेद मूर्ति के रूप में स्थापना करनी है और उनको गुरु रूप में विराजमान करना है। तो क्योंकि वो ज्ञान दे रहे हैं तो गुरु रूप में विराजमान है। तो उनको अगर कोई समीप जाना चाहता है, भगवान भैरव की निकटता पाना चाहता है, उनकी सेवा करना चाहता है, ये चाहता है कि वो उनको अपने सीधे गोदी में बैठा दे, तो क्या गुण होने चाहिए? तो आप श्वान से देख सकते हैं कि श्वान के क्या गुण हैं। ऐसा ही साधक होना चाहिए, नीति नियम का पालन करने वाला, बिल्कुल हृदय से सॉफ्ट, बिना छल कपट के, और बाहर समय पड़ने पर आक्रमण करने वाला, ईमानदार, नैतिक नियमों का पालन करने वाला। तो ऐसा व्यक्ति, ऐसा साधक भगवान भैरव की समीपता या उनकी कृपा का पात्र हो जाता है, जो कि बहुत मुश्किल है तीनों गुणों का एक साथ होना। और साथ ही जब आप ये पूछते हैं कि उनको क्या भोग देना चाहिए, तो श्वान के लिए हम काले कुत्ते के लिए बोलते हैं वो उनके गण हैं, वो दरवेश बोले जाते हैं, उनके उनके गण बोले जाते हैं भगवान भैरव के श्वान। इसीलिए जैसे मैंने जो गुण बताए, इसीलिए उनकी वो यात्रा करते हैं उन पर बढ़ के चढ़ के। और उनको आप शनिवार के दिन, बुधवार के दिन, रविवार के दिन, भैरव अष्टमी आती है, शुक्ल या कृष्ण पक्ष किसी में भी उनको आप आ, कुछ भी दे सकते हैं। जो सात्विक खाते हैं वो सात्विक मिष्ठान दे सकते हैं, जो तामसिक खाते हैं वो तामसिक भोग दे सकते हैं। वो व्यक्ति विशेष के अपने स्वयं के भाव के ऊपर निर्भर करता है कि आज उसका क्या भाव हो रहा है। क्योंकि जैसे मैंने पूर्व में बताया कि आप उनको कुछ नहीं दे रहे हैं, वो कहाँ है, वो तो भीतर ही बैठे हैं ना, लेकिन हम देख नहीं पा रहे हैं। तो हमने, हमारे वैज्ञानिकों ने इस प्रकार से रचना करी कि बाहर पहले बाहर पहुंचते हैं, फिर धीरे धीरे बाहर करते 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 वो हम अंदर चले जाते हैं।
जी।
तो जो बाहर दिखता है वो एक समय के पश्चात भीतर दिखना शुरू हो जाता है, और जब भीतर दिखना शुरू हो जाता है फिर इस पूरे ब्रह्म में दिखना शुरू हो जाता है।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
ये एक साधक की यात्रा है।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छे तरीके से आपने बताया। जानकारियां तो आपसे ढेरों लेना चाहते हैं क्योंकि आपकी बातें सुनकर मन करता है कि और भी जितना ज्ञान लें उतना ही कम है, लेकिन फिलहाल जो है समय का अभाव होता है हमारे पास, तो अब भी समय का अभाव है तो हमें यहाँ रुकना पड़ेगा। लेकिन आप आए, इतनी अच्छी अच्छी जानकारियां दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो दर्शकों, यदि आप भी सदगुरु जी के द्वारा दिखाए गए मार्ग पर चलना चाहते हैं या फिर अपने जीवन की तमाम प्रकार की परेशानियों को खुद से कोसों दूर करना चाहते हैं, जन्म पत्रिका का विश्लेषण करवाना चाहते हैं या फिर समस्याओं से निजात पाना चाहते हैं तो जरूर संपर्क करें। नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं, आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही callme4 app के माध्यम से सदगुरुदेव जी के द्वारा मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल हमें यहाँ रुकना होगा। आप सभी से होगी फिर से मुलाकात अगले एपिसोड में। तब तक के लिए चाहूंगी आज्ञा। जय काल भैरव।